हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा कि अगर आप लोग आपकी कंपनी से कोई भी फाइल एक्सपोर्ट करते हो तो आपकी जो कंपनी है उसके अंदर सारी फाइलें पीडीएफ में बन के चली जाती है। आपने देखा होगा कि जब भी आप कोई भी इनवॉइस को एक्सपोर्ट करोगे, किसी लेजर को एक्सपोर्ट करोगे तो वो कहाँ जाता है डेटा, आपकी कंपनी जो बनी हुई है उसके अंदर चला जाता है। और वहाँ से क्या है, आप लोग जैसे डिलीट करते हो तो कभी-कभी आपका मेन जो डेटा है उसको भी आप डिलीट कर देते हो। तो इसकी जो परेशानी है इससे कैसे बच सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि बीजी के अंदर काफ़ी ऐसे फीचर्स है जिसका लोग यूज नहीं करते। तो जिस फीचर्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ उसके बारे में आपके लिए बिल्कुल प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। इससे आपको पता चलेगा कि बीजी का जो ये फंक्शन है कैसे यूज करना है। तो यहाँ पर वो फंक्शन क्या काम करता है कि जैसे आपको एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशंस पे आपको क्लिक करना है, फीचर्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन है, जनरल का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने देखा होगा कि यहाँ पे delete export file on closing the company, यहाँ पर ये जो ऑप्शन है हो सकता है काफ़ी लोग इसका यूज करते होंगे, लेकिन बीजी के जितने भी फीचर्स हैं उनका आप यूज कर सकते हो, क्योंकि कंपनी ने इसलिए इन फीचर्स का यूज किया है कि आप लोगों को जो भी प्रॉब्लम आ रही है उनका सॉल्यूशन आप खुद से कर सको। तो इसमें आप लोगों के लिए बताया गया है कि अगर आप लोग आपकी कंपनी को नेवर अगर आप करते हैं, अभी मैं प्रैक्टिकल करके बताऊंगा, नेवर आप करते हो तो आप जैसे किसी भी कंपनी के अंदर किसी भी फाइल को एक्सपोर्ट करोगे तो आपकी कंपनी 001 या कंपनी 002 है उसके अंदर आपकी सारी फाइलें एक्सपोर्ट होके चली जाती है। अब उसमें क्या होता है, हो सकता है आपकी कंपनी स्लो चलती हो, या फिर अगर आपको जैसे यूँ रहता है कि मेरा कंपनी का डेटा एग्जैक्ट सही रहे, मुझे फालतू की चीज़ें इसमें नहीं डालनी है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, इसमें एक और भी ऑप्शन दे रखा है। यहाँ पे जो दूसरा ऑप्शन दे रखा है आस्क बिफोर डिलीशन, यानी आप जब भी आपकी कंपनी से बाहर निकलोगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आप जो फाइल आपने एक्सपोर्ट की है क्या उनको आप डिलीट करना चाहते हैं, तो उसको डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है डिलीट ऑटोमेटिक।
जैसे आप एक्सपोर्ट करोगे आपको दिखेगा, एक्सपोर्ट से हट जाते हो, यानी वो जो भी आपने पीडीएफ खोल रखा है उससे आप बाहर निकलते हो तो वहाँ से जो भी आपकी कंपनी के अंदर जो फाइल एक्सपोर्ट हुई है ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल करके बताता हूँ। पहले फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है नेवर, नेवर का मतलब कुछ नहीं, नॉर्मल, ये आपका जो सिस्टम है वो नेवर पे ही रहता है। तो नेवर के अंदर भी मैं चेक करके बताता हूँ क्या होता है कि जैसे मेरी ये कंपनी है, कंपनी नंबर आपको कैसे चेक करना है कि मेरी कौन सी कंपनी में मैं काम कर रहा हूँ, तो आपको कंपनी में चेक करने का जो तरीका है क्या है, आपका जो भी कंप्यूटर है उस पर आप जैसे ये जो बीजी लिखा रहता है, बीजी के यहाँ पर आप देखते हो कहाँ पर आपकी कंपनी का नाम लिखा रहता है और इसके बाद कंपनी का कोड लिखा रहता है। अब मेरी जो कंपनी का कोड है क्या है, सी ओ एम पी जीरो एक सौ सैंतालीस। अब इससे मुझे पता चलेगा कि मेरी कंपनी का जो, मेरे पास कंपनी का भी है, मुझे पता नहीं चलेगा कौन सी कंपनी में मैं काम कर रहा हूँ, कौन सी कंपनी में मैं एक्सपोर्ट कर रहा हूँ। मुझे क्या करना है कि जैसे यहाँ पर कोई एक्सपोर्ट करके देखते हैं, ये वाला जो बिल है मैं इसको एक्सपोर्ट करके देखता हूँ। अभी मैंने किसी भी फीचर्स का यूज नहीं किया है। यहाँ पे अल्ट पी प्रेस किया, इसके बाद एंटर किया। एंटर करने के बाद यहाँ जस्ट मैं एक्सपोर्ट पे क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिक क्या लिखा हुआ है, E B G data final company number जो है C O M P zero one four seven. तो दोस्तों यहाँ पे ये जो फाइल है एक्सपोर्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे एंटर किया। एंटर करने के बाद अब मैं अगर इसको चीज़ को चेक करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, जो मैंने फाइल को एक्सपोर्ट किया है वो कहाँ पर गई है। एक्सपोर्ट तो कर लिया मैंने, मैंने क्या किया, यहाँ से मैं इसको बाहर निकला, दिस पीसी पे मैंने क्लिक किया, इसके बाद बीजी डाटा पे क्लिक किया, यहाँ पे बीजी फाइनल डाटा पे मैंने क्लिक किया, वन फोर सेवन जो मेरी कंपनी है इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो फाइल मैंने एक्सपोर्ट करी है वो मेरे सामने यहाँ पे आ चुकी है। तो फर्स्ट तो नॉर्मल प्रोसेस ये हुआ कि आप लोग जैसे किसी भी फाइल को एक्सपोर्ट करते हो तो यहाँ पर आ जाती है। अब यहाँ पे कौन सी फाइल रहेगी, ओनली यही फाइल आपकी रहेगी। कौन सी, एक तो D B B D S, D B L B D S और इसके बाद जैसे डी बी दो हज़ार तेईस बी डी एस, दो हज़ार चौबीस बी डी एस की जो फाइल रहेगी, एक लॉक सिस्टम की फाइल रहती है। तो इतनी ही चीज़ें आपके पास रहती है, बाकी अदर फाइलें आपको है वो डिलीट करनी है तो कैसे करनी है, ये प्रोसेस आपको समझना है। यहाँ पे एक्सपोर्ट किया, ऑटोमेटिक आ चुका है। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, दूसरा जो फंक्शन है उसका यूज करता हूँ। एंटर किया, फीचर्स ऑप्शन पे क्लिक किया, जनरल पे क्लिक किया, इसको मैंने क्या कर दिया, आस्क बिफोर डिलीशन, इस पर क्लिक किया और यहाँ से सेव किया। सेव करने के बाद अब क्या होगा, मैं जैसे ही कंपनी से बाहर निकलूँगा तो ये मेरे से पूछ रहा है, Busy Accounting Software मेरे से पूछ रहा है delete export file, do you want to delete export file. क्या आपने जो भी फाइल एक्सपोर्ट करी है उसको आप डिलीट करना चाहते हैं? तो मैंने यहाँ पे किया यस। यस करने के बाद मेरी जो फाइल मैंने एक्सपोर्ट करी है वो डिलीट हो चुकी है। अब मैं अगर जाके देखता हूँ C O M P zero zero के यहाँ पर मेरे सामने मेरी फाइल दिखाई नहीं दे रही है। इसके बाद जो नेक्स्ट जो ऑप्शन है उसके बारे में भी आपके लिए बता देता हूँ। वापस से मैंने मेरी कंपनी ओपन करी। ये जितने भी सारे फीचर्स हैं सारे यूजफुल है, हर पर्सन इसका यूज कर सकता है। तो यहाँ पे मेरी जो कंपनी है मैं उसको स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे फॉर वीडियो के नाम से मैंने जो मेरी कंपनी बना रखी थी यहाँ पे एंटर किया। एंटर करने के बाद वापस मेरी कंपनी ओपन करके देखता हूँ मैं, और जो लास्ट जो ऑप्शन है ऑटोमेटिक डिलीट का, उसको भी मैं एक बार चेक करके आपके लिए बता देता हूँ। इससे आपको पता चल जाएगा कि ये जो लास्ट ऑप्शन है किस तरीके से वर्क करता है। अभी मेरी कंपनी का डेटा भी मैंने यहाँ पे ओपन कर रखा है और यहाँ पर ये मेरा Busy Accounting Software भी चालू हो गया है। और इसके बाद अब मैं क्या करता हूँ, पहले एक फ़ाइल एक्सपोर्ट करूँगा। एक्सपोर्ट करने के बाद क्या एक्टिविटी होती है वो सारी चीज़ों को अपन चेक करेंगे। मैंने क्या किया, वापस से लास्ट जो बिल है उसको एक्सपोर्ट किया। एक्सपोर्ट करने के बाद, एक्सपोर्ट करने का तरीका आपका वही है, अगर आप यहाँ से पाथ चेंज करते हो तो आपका जो भी फाइल एक्सपोर्ट करते हैं तो दूसरी जगह चली जाएगी। लेकिन जो बीजी का बाय डिफ़ॉल्ट जो सिस्टम है वो यही है कि आपकी जो भी फाइल एक्सपोर्ट आप करोगे तो कंपनी के अंदर ही सारी फाइल एक्सपोर्ट होगी। यहाँ से मैंने यस किया। यस करने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, इस पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये मेरे सामने ये फाइल दिखाई दे रही है। अब दोस्तों मैंने एक फाइल तो एक्सपोर्ट कर दी। अब एक्सपोर्ट करने के बाद जैसे मैं दूसरी फाइल एक्सपोर्ट करता हूँ, यहाँ पे मैंने क्या किया, एक कोई दूसरा बिल मैं एक्सपोर्ट करता हूँ। यहाँ पे अल्ट पी प्रेस किया, ओके किया। ओके करने के बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक किया और वापस से मैंने क्या किया, इसको भी एक्सपोर्ट कर दिया। एक्सपोर्ट करने के बाद इसको मैंने क्या किया, प्रीव्यू किया, ओके किया। ओके करने के बाद वापस से मैं जाके देखता हूँ ये दोनों फाइल मेरे पास आ चुकी है। ठीक है, अब इसमें जो फंक्शन दे रखा है, मैंने क्या किया, इस पर वापस से क्लिक किया। यहाँ पे मुझे लास्ट क्या करना है, डिलीट ऑटोमेटिक, इस पर क्लिक किया। ठीक है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अभी तो मैंने क्या किया है, डिलीशन करके किया था। मैंने यहाँ से इस दोनों फाइलों को हटा दिया। इसके बाद वापस से मैं क्या करता हूँ, एक फाइल को एक्सपोर्ट करता हूँ। मतलब मैंने वो वाला ऑप्शन चालू कर दिया। इसके बाद यहाँ से एक्सपोर्ट पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ से एक्सपोर्ट कर लिया, एंटर किया। एंटर करने के बाद जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद मेरी जो फाइल है वो तो एक्सपोर्ट तो हो चुकी है, लेकिन मैं जैसे यहाँ से क्लोज करूँगा और कंपनी पे क्लिक करके देखूँगा, यहाँ से जैसे मैं वापस से मैं बाहर निकलूँगा। बाहर निकलने के बाद अगर मैं कंपनी चेक करता हूँ तो यहाँ से कंपनी में से अगर मैं चेक करता हूँ, जैसे कंपनी से मैं बाहर निकला ऑटोमेटिक यहाँ से डिलीट हो चुकी है। तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हो इस फंक्शन का। उससे क्या होगा कि आपका जो है एक तरीके से अननेसेसरी जो डेटा एक्सपोर्ट होकर पड़ा रहता है वो नहीं पड़ा रहेगा और आपका डेटा क्लीन रहेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग अपना जो Busy Accounting Software के अंदर एक फीचर्स है उसका आप यूज कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। Thank you.